नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आप सभी का हमारे खास कार्यक्रम सी हेल्थ में। दर्शकों, मैं हूं आपके साथ मानसी जैन। दर्शकों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, हम अपने सी हेल्थ कार्यक्रम के माध्यम से आपको बताते हैं रोजमर्रा की लाइफ में पेश होने वाली उन तमाम बीमारियों के बारे में, आप उन बीमारियों से कैसे अवगत हो सकते हैं, कैसे आप उन बीमारियों से बच सकते हैं। दर्शकों, आज हम किसी बीमारी के बारे में बात नहीं करेंगे, बल्कि आज हम बात करेंगे अल्ट्रासाउंड के बारे में। आखिर अल्ट्रासाउंड क्या होता है, अल्ट्रासाउंड आने के बाद क्या भारतीय चिकित्सा पद्धति में बदलाव आया है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। और इस चर्चा को खास बनाने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो मौजूद है Dr. Bhupendra Ahuja, जो कि सीनियर रेडियोलॉजिस्ट हैं और इंडियन पास के इमेजेंट पास एक्सप्रेस एक्स प्रेसिडेंट भी रहे हैं, जिनसे आज हम चर्चा करेंगे कि आखिर अल्ट्रासाउंड ने क्या भूमिका निभाई है, जो पिछले जब पहले नहीं हुआ करता था, उसके बाद जब वो आया है, इसके बाद क्या चिकित्सा पद्धति में बदलाव आया है, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। मगर दर्शकों, सबसे पहले हम डॉक्टर का स्वागत करना चाहेंगे। डॉक्टर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, thank you.
Ji doctor, सबसे पहले मैं जानना चाहूँगी कि आखिर अल्ट्रासाउंड जो अब सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, सबसे ज़्यादा इसका प्रयोग किया जाता है चिकित्सा पद्धति में, जब ये पहले जब पहले की बात करें तब ये पद्धति नहीं हुआ करती थी, तो उस समय पर जो महिलाओं के जो गर्भ में शिशु हुआ करता था तो उसकी किस तरीके से जांच की जाती थी?
देखिए, अल्ट्रासाउंड का जो यूज़ होना शुरू हुआ है 1968 में, डॉक्टर एन डोनाल्ड थे जिन्होंने इसका आविष्कार किया और उन्होंने इसको यूज़ में लाया कि क्लिनिकल प्रैक्टिस में हम कैसे यूज़ कर सकते हैं।
जी जी।
डेफिनेटली उससे पहले उनका एक्सपीरियंस, उनका जो हाथ से जिसे हम एग्जामिनेशन कहते हैं, एग्जामिनेशन से ही वो आ, देखते थे और असेस करते थे कि बच्चे की ग्रोथ ठीक हो रही है कि नहीं हो रही है और बच्चे का कितना टाइम है, ये सब चीज़ें वो अपने हाथ से और एग्जामिनेशन करके ही एग्जामिन करते थे।
जी। जी। जी बिल्कुल।
बट डेफिनेटली जो बच्चे में खराबियाँ होती हैं, विकृतियाँ होती हैं, वो हाथ से नहीं बताई जा सकती थी।
जी।
तो उस समय बहुत ग्रॉस एबनॉर्मेलिटी, जैसे बच्चे का सिर नहीं बना है तो हम सिंपल एक्सरे करके देख लेते थे कि बच्चे का सिर बना है कि नहीं बना है।
जी बिल्कुल।
तो ये सब चीज़ें जो ग्रॉस विकृतियाँ होती थी वो देखी जा सकती थी एक्सरे करके, जो हड्डी से रिलेटेड थी, लेकिन बाकी सब नहीं देखी जाती थी। और इसीलिए उन दिनों आप देखें तो जो इमीडिएटली आफ्टर डिलीवरी, डिलीवरी के बाद में जो नवजात शिशु होता था उसका मृत्यु दर ज़्यादा थी वनस्पत आज के।
जी। जी। आज के मुकाबले। जी बिल्कुल, कहा कह सकते हैं कि पहले की पहले की अपेक्षा अब आज जो है मृत्यु दर कम होती जा रही है, क्योंकि हम पहले से ही अल्ट्रासाउंड के माध्यम से पता कर लेते हैं कि बच्चे की स्थिति अंदर क्या है।
जी।
डॉक्टर्स के साथ मैं बात करूंगी, जब एक महिला गर्भवती होती है तो उस समय उसका पहला अल्ट्रासाउंड कब करवाना चाहिए?
देखिए, सबसे पहले तो <clears throat> आज की डेट में ये होता है कि पहले तो डिटर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, कि प्रेगनेंसी हो गई है कि नहीं हो गई है, और हुई है, हुई है तो कितने वीक्स की है।
जी। जी।
तो इसके लिए हम चाहते हैं कि पहले आठ महीने में, आठ हफ्ते में, इसका मतलब है कि ड्यू ओवर ड्यू होने के with in one month, Over due होने के वन मंथ, उसे हम आठ हफ्ते मानते हैं, आठ हफ्ते के अंदर पहला अल्ट्रासाउंड हो जाना चाहिए, जिससे कि हम बता सकें कि हाँ इतने हफ्ते की प्रेगनेंसी है।
ji.
क्योंकि कुछ-कुछ महिलाओं में जिनमें पीरियड्स लेट होते हैं, तीस दिन के बजाय चालीस दिन पैंतालीस दिन पे होते हैं, तो उनमें प्रेगनेंसी लेट होती है। तो आगे चल के हमें इसको, अब ये डेट इसीलिए हम पहले आठ हफ्ते में डिसाइड कर लेते हैं कि ये इसकी डेट है और इसका इतने हफ्ते का प्रेगनेंसी हो चुकी है, उस हिसाब से आगे फिर हम फॉलो करते हैं। तो पहला अल्ट्रासाउंड फर्स्ट एट वीक्स में, दूसरा अल्ट्रासाउंड जो होता है वो आ, एक उसे हम, हम लोग कहते हैं NT scan, nuchal translucency scan, वो आ, होता है ग्यारह से चौदह हफ्ते के बीच में।
जी। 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 जी।
तो आप मान लीजिए तेरह हफ्ते पे at the end of three months, तीन महीने के आखिर पर, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट आजकल माना जाता है, जिसमें हम बच्चे के जेनेटिक डिजीज़, क्रोमोसोम जो मंद बुद्धि के बच्चे होते हैं उनको हम डायग्नोज कर सकते हैं।
जी।
और उसके बाद एक अल्ट्रासाउंड होता है साढ़े चार महीने पर, जिसमें बच्चे का पूरी विकृतियां देखी जाती हैं कि बच्चे के अंग ठीक बने हैं कि नहीं बने हैं, बच्चे का आ, सिर और हाथ पैर वगैरह सब ठीक हैं, और बच्चे की किडनी, बच्चे का स्टमक, ये सारी जो विकृतियां हैं ये सब देखी जाती हैं। तो ये अल्ट्रासाउंड मेरे हिसाब से बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जो हम 18 से 20 हफ्ते पे करते हैं, साढ़े चार महीने पे, उसमें हम बच्चे की विकृतियां देखते हैं।
जी। डॉक्टर, अगर उसके साथ मैं बात करूं, जो एक होता है कलर डॉपलर, जो एक अल्ट्रासाउंड होता है जो लास्ट मंथ पर करवाया जाता है, तो मैं उस अल्ट्रासाउंड के बारे में जानना चाहूँगी, कितनी ज़रूरत होती है इसकी?
देखिए, कलर डॉपलर क्या है, हमने रूटीन अल्ट्रासाउंड से तो बच्चे की ग्रोथ देखते हैं, कलर डॉपलर से हम बच्चे के खून का प्रभाव देखते हैं।
जी। जी। जी।
खून का प्रभाव जो होता है पाँच महीने के बाद बच्चे का विकास होता है, अंग बन जाते हैं, उनका विकास होता है। तो उस विकास को देख के लिए जो जब वेट बढ़ना शुरू होता है, बच्चे की ब्लड सप्लाई ठीक होनी चाहिए। तो कलर डॉपलर से हम पहले तो ये देखते हैं कि बच्चे का ब्लड सर्कुलेशन जो माँ से बच्चे में जा रहा है वो यूट्राइन आर्टरी के थ्रू देखते हैं, वो ठीक है कि नहीं है, वो हम 22 से 24 हफ्ते पे करते हैं।
जी।
उसके बाद बच्चे का ब्लड सर्कुलेशन जो है वो सातवें महीने के एंड पर, इसका मतलब 30 हफ्ते के बाद कलर डॉपलर से हम बच्चे का ब्लड सर्कुलेशन देखते हैं कि बच्चे के अंदर बच्चे के हर अंग को सही ब्लड मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है।
जी। जी। डॉक्टर, अगर बात करें जो गर्भ, जब महिला गर्भवती होती है उस समय पे जो अल्ट्रासाउंड होते हैं तो उसमें कुछ बच्चों में अंदर से विकृति पाई जाती है या बीमारी या हार्ट की प्रॉब्लम पाई जाती है, तो उस समय क्या किया जाता है?
देखिए, अगर आपने, हमने बार बार आपसे कहते हैं कि आजकल हम चार महीने के एंड पर, चार से साढ़े चार महीने पर हम बच्चे की विकृतियाँ के लिए अल्ट्रासाउंड करते हैं, उसका कारण है कि बच्चे में दो तरह की खराबियाँ होती हैं।
जी।
एक होती है नॉन वायबल, यानी उस विकृति के साथ बच्चा ज़िंदा नहीं रह सकता। एक होता है विकृति जो आगे चल के करेक्ट की जा सकती है।
जी।
तो हम साढ़े चार, चार, साढ़े चार महीने पर ये देख के बता देते हैं कि ये बच्चा आगे चल कर के जीवित रह पाएगा कि नहीं रह पाएगा।
जी।
तो उसको फिर हमें डॉक्टर को एक गायनेकोलॉजिस्ट और रेडियोलॉजिस्ट का एक टीम जो डिसाइड करती है कि इस बच्चे को हमें रखना है कि नहीं रखना है।
जी।
तो ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि 20 हफ्ते के बाद में हमारा इंडियन लॉ जो है वो टर, टर्मिनेशन या गर्भपात का अलाउ नहीं करता है।
जी।
तो हमारा ये जिसे कहते हैं एक काम है, हमारा कर्तव्य है कि हम कोई भी विकृति को 20 हफ्ते से पहले डायग्नोज करें, क्योंकि अगर विकृति जिसमें बच्चा जिंदा नहीं रह सकता, जैसे बच्चे का सिर नहीं बना, बच्चे की दोनों किडनी खराब है, बच्चे का हार्ट में डिफेक्ट है और हमें मालूम है इसमें बच्चा जिंदा नहीं रह सकता है, तो उन बच्चों का फिर गर्भपात कराना चाहिए, उन बच्चों को नहीं आगे कंटिन्यू करना चाहिए।
जी। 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 जी।
ये सलाह दे सकते हैं हम पेरेंट्स को, लेकिन निर्णय लेना पेरेंट्स का भी काम है। तो टीम है gynaecologist, radiologist and the parents, तीनों मिल करके निर्णय लेते हैं कि हाँ हमें इस बच्चे को कंटिन्यू करना है कि नहीं करना है।
जी बिल्कुल। डॉक्टर्स के साथ अगर बात करूँ, जो अल्ट्रासाउंड जो होता है, जब महिला गर्भवती होती है उस टाइम पर जो टाइम टू टाइम जो फोर मंथ में या थ्री मंथ में जो अल्ट्रासाउंड किए जाते हैं, तो उसके प्रति लोगों में कितनी जागरूकता है? क्योंकि कुछ महिलाएं जो होती हैं घबराती हैं कि नहीं अल्ट्रासाउंड अगर हम कराएंगे तो हमारे बच्चे पे प्रभाव पड़ेगा या कुछ अंदर उसकी परेशानी होगी, तो वो इस वजह से उसको इग्नोर करती हैं, उनके अंदर थोड़ा भ्रांतियाँ या भय रहता है, तो मैं उसके बारे में जानना चाहूँगी।
देखिए, अल्ट्रासाउंड एक बिल्कुल ही सुरक्षित और सेफ डायग्नोस्टिक मेथड है, क्योंकि इसमें हम कोई रेडिएशन नहीं यूज़ कर रहे, इसमें हम साउंड वेव्स यूज़ करते हैं। जो हम रोज़ बोल रहे हैं उसी की थोड़ी high frequency sound waves use करते हैं, तो ये इसका कोई भी दुष्प्रभाव हमारे बच्चे पर नहीं होता है।
जी।
ये बिल्कुल गलत धारणा है कि अल्ट्रासाउंड होने से या अधिक होने से बच्चे पे कोई दुष्प्रभाव पड़ता है, जो नहीं है।
जी।
सिर्फ एक चीज़ को कलर डॉपलर में जो डॉपलर होता है उसको हम अवॉइड करते हैं, उससे कहते हैं थोड़ा सा बच्चे पर कभी बहुत रेयरली कभी कोई इफेक्ट, बट आज तक हम लोगों ने कोई इफेक्ट नहीं देखा, बट फिर भी हम डॉपलर को अवॉइड करते हैं पहले तीन महीने।
जी। डॉक्टर अगर बात करूँ पेशेंट्स की, तो क्या पेशेंट्स आपके पास, जैसे आपने टाइम अगर बताया कितने टाइम पर अल्ट्रासाउंड करवाना है, तो क्या वो टाइम टू टाइम आते हैं या उनको इग्नोर करते हैं?
आ, नहीं, अब अब जैसे अब लोगों में अब हम समझ आती जा रही है धीरे धीरे और वो लोग अब अपने डॉक्टर को फॉलो कर रहे हैं।
जी।
तो इसीलिए मैं ये देख रहा हूँ कि अब लोग ठीक है अर्ली वाला कभी कभी डॉक्टर अपने खुद ही कर लेती हैं, बट एंटी स्कैन जो अब हम लोगों को कह रहे हैं कि बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो मंद बुद्धि के बच्चे हैं उनको हम इसमें डायग्नोज कर सकते हैं, जिसे डाउन सिंड्रोम होता है, मंगोल बेबी होते हैं, तो ये <clears throat> बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और लोग अब समझ रहे हैं।
जी। जी।
अब मैं देख रहा हूँ कि लोग आ, इसके लिए अब आ रहे हैं, एनॉमली स्कैन भी कराते हैं, जो एक अच्छी बात है मेरे हिसाब से कि हम अननेसली जिसे कहते हैं विकलांग बच्चे और जो मंद बुद्धि के बच्चे हैं उनको सोसाइटी में ना लाएं।
जी डॉक्टर, अगर मैं इसके बारे में डिटेल में जानना चाहूँगी, एंटी जो स्कैन होता है वो आखिर क्या होता है? क्या हर महिला को ये करवाना आवश्यक होता है या किसी बच्चे के अंदर अल्ट्रासाउंड के दौरान अगर कुछ विकृति या कुछ परेशानी पाई जाती है तब किया जाता है?
नहीं, एंटी स्कैन डेफिनेटली थोड़ा पहले ये कहते थे जो लेडीज़ 35 साल से ज़्यादा हैं और जिनका पहले कोई एक जिनकी फैमिली में मंगोल बेबी हुआ है, डाउन सिंड्रोम का बच्चा हुआ है, उनके लिए पहले करा जाता था।
जी। जी।
लेकिन अब ये पाया गया है कि नहीं, ये पैंतीस साल से कम उम्र के भी लेडीज़ में हो रहा है, तो इसकी बहुत विशेषता है और ये मेरे हिसाब से अब हर एज ग्रुप पर होना चाहिए।
जी।
बट डेफिनेटली जो 35 साल से उम्र के ज़्यादा हैं, जैसे आजकल हमारी सोसाइटी में लेट मैरिजेज हो रही हैं because the girls are working, तो uh, उन उनकी लेट मैरिज होती है और वो कभी कभी प्लान लेट करती हैं because अपने प्रोफेशन में बिजी होती हैं, तो उन केस में मेरे हिसाब से अब ये लेट मैरिजेज हो रही हैं, प्लस हमने देखा कि डाउन सिंड्रोम 35 साल से कम की उम्र में भी हो रहा है, तो उसमें ज़रूर होना चाहिए एंटी स्कैन।
जी। जी, जी। जी, जी। या जी। जी।
ये क्या होता है, इसमें हम दो तीन फीचर हैं जो मंद बुद्धि के बच्चों में होते हैं, मंगोल बेबी में या डाउन सिंड्रोम में होते हैं, या जिनमें जेनेटिक डिजीज़ होती है।
जी।
<clears throat> जैसे कि हमारे जो गर्दन की स्किन होती है पीछे से न्यूकल ट्रांसलूसेंसी, वो उसमें वो थिक होती है, तो उसको हम नापते हैं।
जी।
अगर वो तीन मिलीमीटर से ज़्यादा होती है तो हमें सस्पिशन देते हैं कि इस बच्चे में डाउन सिंड्रोम हो सकता है।
जी।
ऐसे ही नाक की जो हड्डी होती है वो तेरह हफ्ते तक बन जानी चाहिए और अल्ट्रासाउंड में दिख जानी चाहिए।
जी।
डाउन सिंड्रोम के बच्चों में ये नेज़ल बोन जो होती है वो नहीं दिखती है, तो अगर नहीं दिखती तो हम ये मानते हैं कि ये इस बच्चे में ये खराबी हो सकती है।
जी। जी।
तो इसीलिए एक बायोकेमिकल ब्लड टेस्ट भी होता है जिसे डुअल मार्कर टेस्ट कहते हैं।
जी।
तो dual marker test plus ultrasound मिल करके दोनों काफ़ी हद तक 90 परसेंट तक हम डायग्नोज कर सकते हैं आज की डेट में।
जी बिल्कुल, एक तरह से कह सकते हैं कि अल्ट्रासाउंड का जब से आविष्कार हुआ है तो काफ़ी चीज़ें जो बच्चों गर्भ के अंदर जो शिशु में पाई जाती हैं, जो परेशानियां होती हैं, उसकी हम जानकारियाँ ले लेते हैं और उससे हम सुधार भी कर लेते हैं बाद में। डॉक्टर इसके साथ मैं जानना चाहूँगी कि अल्ट्रासाउंड में जो अब आज के दशक में अगर बात करूँ तो क्या-क्या नई-नई टेक्नोलॉजी आती जा रही है?
देखिए, अल्ट्रासाउंड हम अगर सोचते हैं सिर्फ गर्भवती महिला के लिए है, वो नहीं है, ऐसा नहीं है।
जी। जी। जी।
और दूसरा एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा कि एक सोसाइटी में ये हो गया है कि ultrasound is only to detect the sex, it is very unfortunate.
जी। जी।
जबकि अल्ट्रासाउंड के अगर आप यूज़ देखें, इस समय हम लोग बच्चे हेड से लेकर के टो तक सारे शरीर के लिए अल्ट्रासाउंड का उपयोग हो रहा है।
जी।
जैसे डेढ़ साल से कम बच्चों में हम ब्रेन देखते हैं, उनमें सीटी स्कैन हम अवॉइड करते हैं because radiation होता है, तो ब्रेन का अल्ट्रासाउंड होता है।
जी। जी।
आज आँख का अल्ट्रासाउंड करते हैं हम, थायराइड का अल्ट्रासाउंड होता है, ब्रेस्ट का अल्ट्रासाउंड होता है।
जी।
इसी तरह से पेट का अल्ट्रासाउंड तो आप जानते हैं सबसे ज़्यादा उपयोग पेट के अल्ट्रासाउंड में है। प्लस अब हम मांसपेशी का भी, मांसपेशियों का अल्ट्रासाउंड होने लगा है। अब हम बता सकते हैं कि कौन सी मांसपेशी में इंजरी हुई है खेलते वक्त। जैसे आजकल लोग, बच्चे लोग जिम बहुत जा रहे हैं, तो उनको काफ़ी आजकल इंजरी हो जाती है मांसपेशी में, तो वो भी अल्ट्रासाउंड से देखी जा सकती है।
जी, जी।
तो इस तरह से अल्ट्रासाउंड का उपयोग पेट में और गर्भवती महिला में तो है ही, लेकिन अब और जगह पे भी इसका यूज़ हो गया है। तीसरी चीज़, इसका ट्रीटमेंट में बहुत रोल है।
जी।
जैसे हमें कहीं से बायोप्सी लेनी है, <clears throat> हमें ये देखना है कि कैंसर है कि नहीं है, तो बायोप्सी अल्ट्रासाउंड के अंदर ली जाती है।
जी।
ऐसे हम नहीं लेते हैं आजकल।
जी।
बायोप्सी हमेशा अल्ट्रासाउंड लेनी, जहाँ पर गांठ है, जहाँ पर ट्यूमर है, उसी में से लेनी चाहिए।
जी।
और ट्यूमर के अंदर भी हम बता देते हैं कि ये जगह पर अगर हम लेंगे सैंपल तो ज़्यादा अच्छा मिलेगा, तो ये रोल है।
ज़्यादा अच्छा मिलेगा।
दूसरा, जैसे कुछ लोगों के पेट में, लिवर में एब्सिस हो जाती, फोड़ा हो जाता है, तो अल्ट्रासाउंड सबसे अच्छी विधि है जिसे कि हम नीडल डाल करके सारा पस निकाल देते हैं, जिसके लिए पहले बहुत बड़ा ऑपरेशन होता था।
जी।
तो ये सब चीज़ें हैं। प्लस लंग में पानी है, उनको भी हम अल्ट्रासाउंड में, हार्ट में पानी है वो भी अल्ट्रासाउंड में देख के निकालते हैं। तो अल्ट्रासाउंड का रोल डायग्नोसिस में नहीं, आजकल इलाज में भी बहुत रोल होता जा रहा है।
बहुत रोल होने जी बिल्कुल। दर्शकों, हम आपको बता दें आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Dr. Bhupendra Ahuja, जो कि सीनियर रेडियोलॉजिस्ट हैं, जिनसे आज हम चर्चा कर रहे हैं अल्ट्रासाउंड के बारे में कि अल्ट्रासाउंड की क्या भूमिका है चिकित्सा पद्धति में और उसके आने के बाद क्या क्या बदलाव आए हैं, इसके बारे में आज हम चर्चा कर रहे हैं। मगर दर्शकों, अभी वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम जल्द हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम सी हेल्थ में। दर्शकों, मैं हूं आपके साथ मानसी जैन। दर्शकों, हम आपको बता दें आज हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं Dr. Bhupendra Ahuja, जो कि सीनियर रेडियोलॉजिस्ट हैं, जिनसे आज हम चर्चा कर रहे हैं अल्ट्रासाउंड के बारे में कि अल्ट्रासाउंड की क्या भूमिका होती है जब महिला गर्भवती होती है, उस समय पे अल्ट्रासाउंड क्या भूमिका निभाता है, उसके बारे में आज हम चर्चा कर रहे हैं। डॉक्टर्स कहते हैं अगर मैं बात करूँ, अगर अल्ट्रासाउंड अगर आप करते हैं तो हम उसमें शिशु की क्या-क्या गतिविधियों को जान पाते हैं और क्या-क्या उसके अंदर विक्रिया विकृतियां पाई जाती हैं, उसके बारे में हम क्या-क्या नॉलेज ले सकते हैं हम अल्ट्रासाउंड के थ्रू।
देखिए, जब भी हम अल्ट्रासाउंड का अगर हम देखते हैं तो ये डिपेंड करता है हम किस स्टेज पर देख रहे हैं।
जी।
जैसे अगर हमने कहा फर्स्ट एट वीक्स में देखते हैं तो हम लोग उसमें बच्चे का पहले एज डिटरमाइन करते हैं कि बच्चे की, जिसे जेस्टेशनल एज कहते हैं, कितनी है।
जी।
दूसरा जो अल्ट्रासाउंड जो हम तेरह चौदह हफ्ते पे करते हैं, तीन महीने के आखिर पर, उसमें हम बच्चे का देखते हैं कि जो विकास है वो ठीक हुआ कि नहीं हुआ इस बीच में, और बच्चे में कोई जेनेटिक प्रॉब्लम तो नहीं, जेनेटिक डिजीज़ तो नहीं है।
जी।
18 से 20 हफ्ते पर जो होता है उसमें हम बच्चे की ग्रोथ देखते हैं, नंबर वन।
जी।
<clears throat> नंबर टू, विकृतियां बहुत डिटेल में देखी जाती हैं। तीसरा, बच्चे का फ्लूइड, बच्चे के अराउंड जो फ्लूइड होता है वो ठीक है कि नहीं है, और नाल अपनी सही जगह पे जुड़ी है कि नहीं जुड़ी। तो बच्चे में जब भी हम कोई भी फीटल असेसमेंट जो कहते हैं उसमें पहले होता है बच्चे का विकास, that's a growth.
जी। जी। जी।
तीसरा, दूसरा होता है बच्चे का जेनेटिक प्रॉब्लम या कोई स्ट्रक्चरल डिफॉर्मिटी या कोई विकृति।
जी।
तीसरी होती है एनवायरनमेंट।
जी।
एनवायरनमेंट में बच्चे के अराउंड फ्लूइड और नाल देखते हैं जिसे प्लेसेंटा कहते हैं।
जी।
ये तीन चीज़ें हो गई। और लेट स्टेज में बच्चे का वेट इंपॉर्टेंट होता है हमारे स्टेज में, जैसे तीस हफ्ते के बाद में बच्चे की ग्रोथ, बच्चे का डेवलपमेंट और बच्चे का वेट ये ठीक से बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा अपने समय अनुसार।
जी। जी, अगर बात करें डॉक्टर अल्ट्रासाउंड की तो उसका प्रभाव किस हद तक पड़ता है, इसके इसके इससे क्या फ़ायदा होता है?
देखिए, बहुत फ़ायदा है।
जी।
आपने जितना जल्दी हो सका विकृति देख ली।
जी।
अगर हमने ऐसी विकृति देख ली कि बच्चा आगे जीवन अपना ठीक से नहीं व्यतीत कर सकता, विकलांग होगा, तो उस बच्चे को हम अबॉर्ट कर सकते हैं।
जी।
बच्चे को पेरेंट्स को सलाह दे सकते हैं बच्चा रखने के लिए ठीक नहीं है।
जी।
या हमने एक विकृति देखी और जो हमें लगता है कि आगे चल के ठीक की जा सकती है, तो उसमें पेशेंट को समझा सकते हैं देखो ये चीज़ है और इसको हम इम्प्रूव कर आगे चल के ठीक कर सकते हैं।
जी।
तीसरा, हमने ब्लड फ्लो अगर देखा, बच्चे का ब्लड फ्लो हमने बाईस हफ्ते पे, आजकल जिन लेडीज़ का ब्लड प्रेशर हाई होता है उनका हम कलर डॉपलर आजकल बीस हफ्ते पे, बाईस हफ्ते पे कर देते हैं और उसमें देखते हैं कि बच्चे का ब्लड, जो माँ का ब्लड प्रेशर हाई है उससे बच्चे का खून का प्रभाव ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा।
जी। जी।
अगर नहीं ठीक हो रहा तो फिर उनको हिसाब से दवाइयाँ दी जाती हैं जिससे कि ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव करे और बच्चे की विकास ठीक हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि आप देखिए हम विकृतियों की तो बहुत ध्यान देते हैं, लेकिन अगर आप देखें सही मानों में जो हमारी कंट्री में because low socio economic status काफ़ी है और मैल न्यूट्रिशन भी है मदर्स में, तो उससे बच्चे का विकास जो है, ग्रोथ जो है, दस में से एक बच्चे में विकास कम होता है, ग्रोथ कम होती है।
जी, बहुत इम्पोर्टेंट है। जी।
तो ये बहुत बड़ी बात है। बल्कि गांव में लोअर सोशो इकोनॉमिक में यही दस में से तीन या चार बच्चे जिनकी ग्रोथ कम होती है।
ये ज़्यादा ज़रूरी है, जबकि विकृति सौ में से एक में आती है।
जी।
तो हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है इन इंडिया कि हम बच्चे की ग्रोथ देखें ठीक हो रही है कि नहीं हो रही है, किस माँ को हमें न्यूट्रिशन ठीक देना है, किस माँ को हमें ब्लड सप्लाई बढ़ाने के लिए देना है, हाइपरटेंशन जो है उसमें या डायबिटिक मदर में डायबिटीज़ जिस माँ को है उससे बच्चे पे क्या प्रभाव आ रहा है, तो ये सब चीज़ें कंट्रोल की जा सकती हैं समय अनुसार।
जी।
ये बहुत बड़ा फ़ायदा है अल्ट्रासाउंड का कि हम बच्चे का विकास ठीक से देखें और अगर कोई कमी आ रही है, किसी कारण से आ रही है, उसका इलाज किया जा सके।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। डॉक्टर इसके साथ मैं जानना चाहूँगी P C P N D T जो एक रूल है जो एक बना है गवर्नमेंट के द्वारा, तो मैं इसके बारे में जानना चाहूँगी ये क्या है?
देखिए, ये बड़ा दुर्भाग्य है कि हिंदुस्तान में आ, आ, लिंग निर्धारण हो रहा था और जो लड़कियां हैं उनका गर्भपात हो रहा था। ये चीज़ जब अल्ट्रासाउंड पॉपुलर हुआ अर्ली नाइन्टीज़ में, तब गवर्नमेंट ने इस चीज़ को रियलाइज़ किया कि इसका लोग ये यूज़ भी करने लगे, जो जिसे कहते हैं बहुत ही एक कुरीति थी जो शुरू हो गई कि अल्ट्रासाउंड से सेक्स डिटर्मिनेशन होने लगा।
जी। जी।
उसका रीज़न भी था कि एक सोसाइटी की, हमारी सोसाइटी की कुरीतियाँ हैं, लड़की को एक बर्डन समझा जाता है, दहेज प्रथा है, ये सारी चीज़ें जो थी मिल करके फैमिली में लड़की को बर्डन समझने लगे और वहाँ पर सेक्स डिटर्मिनेशन के बाद में अबॉर्शन होने लगा।
जी। जी।
तो इसके लिए गवर्नमेंट ने देखा कि ये संतुलन जो है, जो अनुपात है मेल फीमेल का, वो बिगड़ रहा था। लड़कियां मतलब 900 से अगर 1000 लड़के हैं तो 900 पर लड़कियां सोसाइटी में होने लगी थी, जो बहुत गलत अनुपात हो रहा था।
जी जी जी। जी।
इसको देखते हुए गवर्नमेंट ने, उन्होंने एक <clears throat> rule बनाया जिसको हम एक्ट कहते हैं, that is a P C P N D T act. और इसमें यही था कि उन्होंने अंकुश लगाया कि जो अल्ट्रासाउंड करते हैं उन पर अंकुश लगाया कि आप कोई भी मशीन जो भी लेगा अल्ट्रासाउंड की, वो अपने को रजिस्टर कराएगा और जो भी आप अल्ट्रासाउंड करेंगे उसका एक फॉर्म भरेंगे और उस उसकी जो जानकारी है वो सीएमओ ऑफिस में दी जाएगी।
जी। जी।
एट the same time उन्होंने आ, ये लोगों के लिए, सोसाइटी के लिए भी इसमें रूल बनाया है कि जो भी व्यक्ति अल्ट्रासाउंड के लिए, अल्ट्रासाउंड से सेक्स डिटर्मिनेशन कराएगा या कहे कहेगा डॉक्टर से करने को, तो वो भी अपराधी है।
जी।
तो ये I mean अगर पेशेंट भी अगर रिक्वेस्ट करता है सेक्स डिटर्मिनेशन की डॉक्टर से, तो ये भी एक अपराध है, वो नहीं कर सकता।
जी। जी। जी।
एज वेल एज आज की डेट में कोई भी डॉक्टर सेक्स डिटर्मिनेशन नहीं कर सकता, अदरवाइज पीसीपीएनडीटी के अनुसार ये अपराध माना जाएगा और उसके अनुसार उसकी आ, उसको दंड दिया जाएगा।
जी। डॉक्टर अगर बात करूँ जैसे आपने बताया इस रूल के बारे में, तो अगर कोई अल्ट्रासाउंड अगर कोई करवाने आता है पेशेंट्स, तो उसको क्या-क्या फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी पड़ती हैं और उस समय उस पेशेंट की क्या प्रतिक्रिया होती है? क्या वो शांति से उसको फिल कर देता है या उसके लिए भी वो कुछ आनाकानी करता है या मना करता है उसको भरने के लिए?
देखिए शुरू में देखिए कोई भी नया रूल आता है शुरू में रेजिस्टेंस मिलता है उसको फिर धीरे धीरे हम लोग जब मरीज़ को समझाते हैं कि ये इसके बिना नहीं होगा।
जी। जी।
मुझे याद है शुरू में जब हम पहले उनसे साइन कराते थे, वो पचास क्वेश्चन पूछते थे, आप इस फॉर्म एफ पर हमें साइन क्यों कर रहे हैं, क्यों करा रहे हैं।
जी जी।
तो उनको फिर हम समझाते थे इसमें हम ये लिख रहे हैं कि हमने आपको सेक्स नहीं बताया है, ना आपने इसकी जानकारी हमसे चाहिए, ये आप ही के लिए अच्छा है।
जी। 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 जी।
तो और दूसरा प्लस हमारे पास एक रिकॉर्ड होना चाहिए कि किस किस महिला का हमने किया है, जिससे कि अथॉरिटीज़ कभी भी उस लेडी के फ़ोन पर पूछ सकती हैं कि आपने इसको आगे इस इस प्रेगनेंसी का क्या हुआ।
जी।
क्योंकि कई लोग जो आ, कभी देखिए सोसाइटी में ब्लैक शीप हर जगह पर हैं, मैं ये नहीं कहता एक दो परसेंट ज़रूर कभी कर रहे होंगे कोई लोग छुप छुप करके, तो उनसे कराया तो और वो टर्मिनेट करा लेते थे।
जी। जी। जी।
तो गवर्नमेंट किसी भी समय अब उनको पकड़ सकती है। इसमें फॉर्म एफ में हम पेशेंट की पूरी जानकारी लेते हैं कि उसकी कितने बच्चे हैं, उनकी उम्र क्या है, लड़का है कि लड़की है, और तीसरा उनका फ़ोन नंबर, उनका एड्रेस कंप्लीट होता है।
जी। जी।
तो कोई भी अधिकारी किसी भी समय प्रेग्नेंट लेडी की फ़ोन करके जानकारी ले सकता है कि आपकी इस प्रेगनेंसी जो थी, आपने जो कराया था अल्ट्रासाउंड, उसका क्या आगे चल रहा है।
जी।
मतलब they want to make sure कि इसमें उन्होंने अबॉर्ट तो नहीं कराया या कहीं कोई टेस्ट तो नहीं कराया स्वेच्छा से।
जी। जी, स्वेच्छा से करवाया।
<clears throat> तो ये चीज़, और मैं समझता हूँ अब आज की डेट में जो भी अल्ट्रासाउंड सेंटर हैं वो सब रजिस्टर्ड हैं गवर्नमेंट के पास में। और पहले तो इसमें सेंटर रजिस्टर्ड होना चाहिए, आप जिस मशीन से यूज़ कर रहे हैं वो रजिस्टर होनी चाहिए और डॉक्टर रजिस्टर्ड होना चाहिए सीएम ऑफिस में, और वही अल्ट्रासाउंड कर सकता है।
जी। जी।
अगर वो कोई भी अगर ये नियम नहीं फॉलो करता तो वो इलीगल सेंटर है, वो नहीं कर सकता, उसको उसको बंद कर सकती है गवर्नमेंट।
बंद कर सकते हैं। जी। डॉक्टर्स के पूछना चाहूँगी, पीसीपीएनडीटी के आने के बाद क्या जो जो सेक्स जो लड़कियों की जो संख्या थी, क्या वो अब बढ़ी है कि पहले की अपेक्षा?
देखिए, दो फायदे हुए हैं पीसीपीएनडीटी के। एक तो पहले हम इसे कहते हैं mushrooming mushrooming of ultrasound centres, जो मिड नाइन्टीज़ में जो एकदम से अल्ट्रासाउंड सेंटर लगना शुरू हो गए थे, उन पर अंकुश लगा है, बिल्कुल लगा है।
जी। अंकुश लगा। जी।
अब हर आदमी, चूंकि इतनी गवर्नमेंट स्ट्रिक्ट हो गई है और इस पीसीपीएनडीटी के अंदर काफ़ी सीवियर एक्शन होते हैं, तो अब वो नहीं खोल सकते।
जी।
तो पहले तो हर आदमी सेंटर नहीं खोल सकता जब तक कि वो इसमें स्पेशलिस्ट नहीं है अल्ट्रासाउंड में।
जी।
ठीक है, जो जो ये नहीं दिखाता बताता गवर्नमेंट को कि बताना पड़ता है कि आपने इतना अल्ट्रासाउंड करने के सक्षम हैं आप।
जी।
नंबर एक बात। नंबर दो बात, अब पेशेंट, अब चूंकि ये आ, हम हर जानकारी दे रहे हैं और दूसरा अब डॉक्टर्स समझ गए हैं कि इसमें उनको दंड दिया जा सकता है, उनका सेंटर सील हो जाएगा। तो मैं समझता हूँ अब 90-95 परसेंट सेंटर्स अब बिल्कुल नहीं कर रहे हैं ये काम। 95 और specially I know the radiologist जो जानते हैं कि उनकी ये ब्रेड एंड बटर है, वो बिल्कुल नहीं कर रहे हैं।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, आपने सही कहा। दर्शकों, हम आपको बता दें आज हमारे साथ स्टूडियो मौजूद है Dr. Bhupendra Ahuja, जो कि सीनियर रेडियोलॉजिस्ट हैं, जिनसे आज हमने चर्चा करी कि अल्ट्रासाउंड की क्या भूमिका होती है, आज आज चिकित्सा पद्धति में क्या भूमिका निभा रहा है अल्ट्रासाउंड, इसके बारे में हमने बहुत सारी जानकारियाँ ली दर्शकों डॉक्टर से आज हमने। मगर दर्शकों वक्त तो चला आपसे विदा लेने का। डॉक्टर चलते चलते मैं जानना चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को मैसेज क्या देना चाहेंगे?
देखिए, मैसेज मैं देना चाहूँगा, तीन मैसेज। अल्ट्रासाउंड सिर्फ गर्भवती महिला का नहीं, अल्ट्रासाउंड का उपयोग सारे शरीर के लिए है और आपके जब डॉक्टर आपको बताएं आप बिना किसी उसके आएँ। दूसरा, गर्भवती महिलाओं के लिए कभी भी किसी भी डॉक्टर से सेक्स डिटर्मिनेशन की बात ना करें, ये बहुत ही गलत कुरीति है। गवर्नमेंट इसमें थोड़ा हद तक अनुपात को इम्प्रूव कर सकी है। अब हम अगर आगरा का ही लें तो अब 940 और 1000 रह गया है, तो सुधार हो रहा है बट धीरे हो रहा है। दूसरा, सोसाइटी को भी इम्प्रूव करना है, हमें अपने स्तर पे भी देखना है कि हमारे लिए लड़का लड़की समान है। आज की डेट में मैं इसलिए कहना चाहता हूँ लड़का लड़की, क्योंकि न्यूक्लियर फैमिली हो गई है, हर बच्चा चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो वो वर्क करना चाहता है और वर्क के लिए उसे घर से बाहर निकलना पड़ता है।
जी बिल्कुल।
तो हम ये सोचें कि पेरेंट्स ये सोचें कि लड़का हमारे साथ रहेगा या लड़की, कोई नहीं, हर बच्चे को अपने काम के लिए अपने प्रोफेशन के लिए बाहर जाना पड़ता है।
जी। जी बिल्कुल सही कहा।
तो न्यूक्लियर फैमिली में लड़का लड़की मैं समझता हूँ बराबर है, तो वो उसको निकाला जाए दिमाग से।
बराबर है। जी।
यस, थोड़ा सोसाइटी का भी काम है कि ये जो दहेज की कुरीति है इसको सबसे पहले ख़त्म करें, क्योंकि इसी पर पेरेंट्स को बर्डन लगता है। गवर्नमेंट के इसमें ये कहूँगा कि शिक्षा के लिए स्कूल हर गांव में खोले जाएं, लड़कियों के लिए स्पेशली, क्योंकि हो क्या रहा है कि पेरेंट्स को बर्डन लगता है, लड़की असुरक्षित है इतना दूर पाँच पाँच छः छः किलोमीटर स्कूल जाने में, उसके लिए हमें वर्क करना चाहिए, स्कूल खोलने चाहिए, जिससे कि हमारे बच्चों को उनके गांव में ही शिक्षा अवेलेबल हो, उनको दूर ना जाना पड़े, क्योंकि लड़की के लिए पाँच छः किलोमीटर जाना अनसेफ भी है।
जी। जी। जी।
हमारी सोसाइटी अभी उतनी सुरक्षित नहीं हुई, हमारा लॉ एंड ऑर्डर उतना अच्छा नहीं है।
जी। जी।
तो ये सब चीज़ें जो पेरेंट्स हमारे समझते हैं कि बर्डन है, उसमें सुधार होना चाहिए। तो ये ये चीज़ें अपने आप लोग सेक्स डिटर्मिनेशन कराना बंद करेंगे। तीसरी चीज़, अल्ट्रासाउंड का कोई प्रभाव नहीं है, इसको बिल्कुल दिमाग में ना रखें। और अल्ट्रासाउंड का आजकल जो इलाज में एब्सिस ड्रेनेज है उसको ज़रूर कराएं। बायोप्सी है, बायोप्सी हमेशा अल्ट्रासाउंड गाइडेंस में होनी चाहिए, उससे अच्छा रहता है, उससे हम एक सही जानकारी मरीज़ को दे सकते हैं।
जी बिल्कुल, आपने सही कहा। दर्शकों आज हमारे सी हेल्थ में फ़िलहाल इतना ही है, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
नमस्कार।